हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं ASHOKA BUILDCON इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी को एक बहुत ही बड़ा ऑर्डर मिला है जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। ASHOKA BUILDCON की बात करें तो इस कंपनी को एक बहुत ही बड़ा ऑर्डर यहाँ पर से मध्य प्रदेश की तरफ से मिलता हुआ नज़र आ रहा है। मध्य प्रदेश की एक ये कंपनी है जिसकी तरफ से इस कंपनी को यहाँ पर से आप लोग बोल सकते हो supply, installation, testing and commissioning का यहाँ पर से कामकाज मिला है, जहाँ पर ये company distribution transformer sub station इस कंपनी को यहाँ पर बनाना है। बहुत सारे यहाँ पर कामकाज इस कंपनी को दिए गए हैं, वो यहाँ पर कंपनी को कंप्लीट करना है। और ये जो यहाँ पर ऑर्डर है वो कंपनी को यहाँ पर से टोटल यहाँ पर प्रॉफिट यहाँ पर आप लोग नहीं बोल सकते, कंपनी का रेवेन्यू है जो यहाँ पर से कंपनी को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा सकता है। 754.57 करोड़ रुपीस का ये जो ऑर्डर है वो कंपनी को मिलता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पर से बात कर लेते हैं ASHOKA BUILDCON को इस कंपनी को इतना अच्छा ऑर्डर मिला है तो आज के दिन कंपनी के शेयर के ऊपर कैसा इंपैक्ट आया है। तो भाई कंपनी के शेयर के ऊपर भाई क्लोजिंग आप लोगों को यहाँ पर प्रीवियस क्लोजिंग से देखने जाए तो कंपनी का शेयर गैप अप ओपनिंग हुआ था और आप लोगों को मैं दिखा भी देता हूँ कंपनी के शेयर में गैप अप ओपनिंग देखने को मिली और उसके बाद यहाँ पर से कंपनी के शेयर में ये क्लोजिंग से यहाँ पर कंपनी के शेयर में ऊपर खुला और उसके बाद कंपनी के शेयर में गिरावट आई है। बाकी ये कंपनी के शेयर को एक चीज़ ज़रूर से याद रखना, कंपनी यहाँ पर से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया कंपनी है। कंपनी के अंदर आप लोग इन्वेस्टमेंट करके रखे हुए हो तो आप लोग इस कंपनी के शेयर को कंटिन्यू होल्ड कर सकते हो। आने वाले समय में नाइन्टी फाइव रुपीज़ का लेवल, वन हंड्रेड थ्री रुपीज़ का लेवल, वन हंड्रेड सिक्सटीन रुपीज़ का लेवल और वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर रुपीज़ के लेवल्स आप लोगों को शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकता है। और medium term and long term की बात करें तो मीडियम टर्म के अंदर आप लोगों को यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर इससे भी ऊपर के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रखना। बाकी इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करने की बात करें, देखो बिकवाली की बात कर ली कि यार ये सभी लेवल्स के ऊपर शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी कर रहे हो तो बेच सकते हो। बाकी खरीदारी करने की बात करें तो मेरा यहाँ पर से व्यू इस कंपनी को लेकर खरीदारी करने का एटी रुपीज़ के करीब यहाँ पर है और सेवेंटी रुपीज़ के करीब इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। बाकी ये कंपनी के शेयर को यहाँ पर से मैक्सिमम चार्टर पैटर्न के हिसाब से देखने जाओ तो भाई कंपनी के शेयर में बहुत बार अच्छी यहाँ पर गिरावट आई है, अच्छी तेज़ी भी उतनी ही यहाँ पर आई है। तो भाई ये कंपनी यहाँ पर से हाई रिस्क की और बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल देखने को मिलती है, ठीक है। तो आप लोग बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते अपने portfolio के अंदर तो भाई इस कंपनी से दूर ही रहना। बाकी आप लोग इस कंपनी के अंदर शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी बिकवाली करना चाहते हो तो आप लोग ज़रूर से इस कंपनी को यहाँ पर चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये था यहाँ पर से इस कंपनी को लेकर मेरा व्यू। पर्सनली मैं बताऊँ तो यार मैं पर्सनली इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड नहीं हूँ और शायद मैं इन्वेस्टमेंट नहीं करूँगा, क्योंकि देखो मेरे को यहाँ पर से ये जो पूरा आ, सेक्टर है ना उससे यहाँ पर थोड़ा आप लोग बोल सकते हो मैं थोड़ा दूर रहने की प्रेफरेंस देता हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पर इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी यार कंपनी बढ़िया है शॉर्ट टर्म पर्पज़ के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के अंदर बहुत ज़्यादा हाई रिस्क है, इसलिए मैं यहाँ पर अवॉइड करने का रिकमेंड दूंगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye love, good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.